नमस्कार, nagpur HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं nagpur की विविध हलचल पर।
चोरी के बाद भागते समय गिरकर घायल हुए चोर ने पुलिस हिरासत में कई चोरियों की कबूली दी। पुलिस ने उसके किराए के घर से 18 मोबाइल जब्त किए, जिनकी कुल कीमत एक लाख रुपए आंकी गई है। आरोपी का नाम 19 वर्षीय शेख मुजफ्फर शेख नईम बताया जा रहा है। वह मूलतः झारखंड का रहने वाला है, लेकिन सिटी में देवनगर वांजरा में किराए का मकान लेकर रहता था। प्राप्त जानकारी के अनुसार करीब आठ दिन पहले आराधना नगर दिघोरी निवासी सतीश शामराव मानमोड़े कलमना सब्जी बाजार में सब्जियां खरीदने गए थे। इस दौरान मुजफ्फर ने उनका मोबाइल चोरी किया और भागने लगा। उसने मोबाइल वहां मौजूद अपने दोस्त शाहबाज खान की ओर फेंक दिया। कुछ दूर भागने पर वह गिर पड़ा और उसे हल्की चोटें आई। आखिरकार उसके पीछे भागे लोगों ने उसे दबोच लिया और पुलिस के हवाले किया। पुलिस ने सतीश की शिकायत पर मामला दर्ज कर मुजफ्फर को आरोपी बनाया और कोर्ट में पेश किया, जहां से उसे रिमांड में भेज दिया गया। कोरोना पॉजिटिव और ओमिक्रॉन से संक्रमित मरीजों के मामले में चिंताजनक वृद्धि nagpur जिला और मनपा प्रशासन को चिंतित कर रही है। उपराजधानी में पिछले 24 घंटों में एक सौ बयासी नए मामले दर्ज किए गए हैं। nagpur शहर से ही लगभग तिरानवे नए मामले दर्ज किए। चार मरीजों की मौत हुई है। पिछले 24 घंटों में छह सौ पंचानवे व्यक्ति कोरोना को मात देकर घर वापस गए हैं। कुल मामलों में से 78 मामले nagpur ग्रामीण क्षेत्र से सामने आए हैं। 11 मरीज जिले के बाहर के निवासी है। मौतों का आंकड़ा दस हजार तीन सौ उनतीस तक पहुंच गया है। कुल पाँच लाख छिहत्तर हजार पाँच सौ चौवन मरीज बीमारी से सफलतापूर्वक उबर चुके हैं। nagpur जिले में रिकवरी रेट बढ़कर सत्तानवे दशमलव अस्सी प्रतिशत हो गई है, जबकि सक्रिय मामलों में गिरावट है। जिले में अब दो हजार तीन सौ तिहत्तर एक्टिव मरीज शेष है। श्री संत शिरोमणि रविदास महाराज की जयंती के अवसर पर मनपा मुख्यालय में रविदास महाराज की तस्वीर पर महापौर दयाशंकर तिवारी, उपमहापौर मनीषा धावड़े, अतिरिक्त आयुक्त राम जोशी, उपायुक्त निर्भय जैन व रविंद्र भेलावे ने पुष्पहार अर्पण कर उनका विनम्र अभिवादन किया। इस अवसर पर सेवा संघ के संस्थापक अध्यक्ष भैया साहब बिघाने, समाज के नागरिक बड़ी संख्या में उपस्थित थे। महापौर दयाशंकर तिवारी ने nagpur महानगर पालिका के उद्यान विभाग को nagpur सुधार प्रन्यास से मनपा को हस्तांतरित 41 पार्कों के रखरखाव के लिए धन उपलब्ध न कराने का निर्देश दिया है, क्योंकि nagpur सुधार प्रन्यास से संबंधित किसी भी पार्क का रखरखाव ठीक से नहीं किया गया है। एनआईटी से हस्तांतरित पार्कों की स्थिति एवं लंबित कार्यों को लेकर बुधवार को महापौर कार्यालय के बैठक कक्ष में एक समीक्षा बैठक बुलाई गई। बैठक में महापौर दयाशंकर तिवारी के साथ साथ राजेंद्र सोनकुसरे, सदस्य रूपा रॉय, हरीश दिकुंडवार, मनपा के अतिरिक्त आयुक्त दीपक कुमार मीना, उपायुक्त रविंद्र भेलावे, उद्यान अधीक्षक अमोल चोरपगार आदि उपस्थित थे। इस मौके पर महापौर दयाशंकर तिवारी ने शहर में पार्कों के रखरखाव की समीक्षा की। साथ ही nagpur सुधार प्रन्यास से हस्तांतरित किए गए 41 पार्कों की स्थिति के बारे में भी अवगत हुए चूँकि nagpur सुधार प्रन्यास ने किसी भी पार्क का रखरखाव ठीक से नहीं किया है, उनके रखरखाव के लिए धन न दे। महापौर दयाशंकर तिवारी ने महापौर दयाशंकर तिवारी ने उद्यान विभाग के अधिकारियों को इस विषय पर निर्देश देते हुए कहा। nagpur महानगर पालिका की टीमों द्वारा बुधवार को चार प्रतिष्ठानों के खिलाफ कार्रवाई की गई और उनसे बीस हजार रुपये का जुर्माना वसूल किया गया। बुधवार को धरमपेठ जोन के उपद्रव खोजी दल ने प्रतिबंधित प्लास्टिक बैग के संदर्भ में कार्रवाई की। टीम ने धरमपेठ जोन के अंतर्गत वेराइटी चौक सीताबर्डी स्थित गेसन स्टॉल पर प्लास्टिक बैग का उपयोग करने पर कार्रवाई करते हुए पाँच हजार रुपये का जुर्माना वसूल किया। इसी तरह लकड़गंज जोन में डिप्टी सिग्नल परिसर में राकेश साहू के खिलाफ प्लास्टिक बैग का इस्तेमाल करने पर कार्रवाई की गई और उनसे पाँच हजार रुपये का जुर्माना वसूल किया गया। धंतोली जोन के अंतर्गत प्रभुनगर में प्रमोद काकड़े और गणेशपेठ स्थित बिग बाजार के खिलाफ कोविड नियमों का उल्लंघन करने पर कार्रवाई की गई और दस हजार रुपये का जुर्माना वसूल किया गया। मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी के मार्गदर्शन में उपद्रव खोजी दल के प्रमुख वीरसेन तांबे के नेतृत्व में यह कार्रवाई की गई। हाल ही में शहर में आयोजित एक समीक्षा बैठक में केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने डॉक्टर पंजाबराव देशमुख कृषि विश्वविद्यालय के सातपुड़ा बॉटनिकल गार्डन के सौंदर्यीकरण और जीर्णोद्धार करने के निर्देश दिए थे। तदनुसार बुधवार को मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी ने सतपुड़ा बॉटनिकल गार्डन का निरीक्षण किया। पार्क को गडकरी की अवधारणा के अनुसार विकसित किया जाएगा। इस अवसर पर मनपा के अतिरिक्त आयुक्त दीपक कुमार मीना, पर्यावरणवादी डॉक्टर दिलीप चिंचमलातपुरे, उपायुक्त रविंद्र भेलावे, उद्यान अधीक्षक अमोल चोरपगार, कृषि विद्यापीठ के associate dean doctor D M Panchbhai, कृषि विद्यापीठ के प्राध्यापक और फलोत्पादन विभाग के प्रमुख डॉक्टर रमाकांत गजभिये उपस्थित थे। फुटाला झील के पास कृषि विश्वविद्यालय का बॉटनिकल गार्डन अंठावन एकड़ में फैला हुआ है। पार्क के 26 एकड़ हिस्से को विकसित किया जाना है। अन्य संबंधित सरकारी विभाग भी पार्क के जीर्णोद्धार के लिए कृषि विश्वविद्यालय की सहायता कर रहे हैं। मनपा आयुक्त ने डॉक्टर दिलीप चिंचमलातपुरे से पार्क में हो रहे विकास कार्यों की भी जानकारी ली। मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी ने बताया कि nagpur महानगर पालिका भी पार्क के विकास के लिए सहायता प्रदान करेगी। रीच फोर सीताबर्डी से प्रजापति नगर मार्ग के तहत 8.3 किलोमीटर लाइन का निर्माण कार्य अंतिम चरण में है और इस लाइन पर पहला परीक्षण दिसंबर में महामेट्रो द्वारा सफलतापूर्वक किया गया। महामेट्रो के प्रबंध निदेशक डॉक्टर ब्रजेश दीक्षित ने रीच टू का निरीक्षण कर यात्री सुविधाओं का अवलोकन किया। प्रबंध निदेशक डॉक्टर दीक्षित ने ट्रेन में सफर करते हुए मेट्रो स्टेशनों पर किए जा रहे कार्य और सुविधाओं की जांच की। उन्होंने रोलिंग स्टॉक और प्रत्येक मेट्रो स्टेशन के लिए उपलब्ध सुविधाओं की समीक्षा करते हुए कहा कि इस मार्ग पर अधिक से अधिक नागरिकों को मेट्रो रेल परियोजना से जोड़ना चाहिए। साथ ही मल्टी मॉडल एकीकरण परिवहन व्यवस्था के तहत नागरिकों को सुविधाएं प्रदान की जानी चाहिए। निरीक्षण के दौरान डॉक्टर दीक्षित ने कहा कि महामेट्रो ने हमेशा यात्रियों के लिए यात्रा को सुविधाजनक और आसान बनाने पर ध्यान केंद्रित किया है। दीक्षित ने मेट्रो अधिकारियों से स्टेशन क्षेत्र में ticket counter, escalator, lift, baby care room आदि का विवरण लिया। साथ ही अधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए।
धर्मात्मा नाम से नहीं, आचरण से होना चाहिए। इस आशय के विचार जयकीर्ति जी गुरुदेव ने श्री ऋषभनाथ दिगंबर जैन गृह चैत्यालय सूरज पेंढारी के रेणुका प्लाजा महल nagpur में अपने उद्बोधन में व्यक्त किए। आत्मा में धर्म ठसा ठसा भरा हो, वह धर्मात्मा मन से धर्म कार्य होना चाहिए, जिसके वचन भी धर्म के अनुसार निकले, शरीर से धर्म कार्य हो, सही मायने में वही धर्मात्मा कहलाता है। जिस घर में मुनिराज के चरण पड़े, वह घर स्वर्ग के समान सुख संपत्ति से हमेशा भरा रहता है। सब धन संसारिक कार्य में ही खर्च नहीं होना चाहिए, धन का कुछ हिस्सा धर्मादाय कार्य में भी खर्च होना चाहिए, ताकि धन से धन की वृद्धि हो। नाम से नहीं, काम से धर्मात्मा बनना चाहिए। संतोष, सतीश, सुनील, सूरज पेंडारी, स्मिता, संगीता, नीता, प्रीति पेंढारी ने गुरुदेव का आशीर्वाद प्राप्त किया। गुरुदेव का आहार भी सूरज पेंडारी के निवास स्थान पर संपन्न हुआ। इसके पश्चात दोपहर को त्रिकाल चौबीसी विधान भी संपन्न हुआ। बुधवार को महावितरण के nagpur प्रादेशिक संचालक कार्यालय में संत रविदास महाराज की जयंती मनाई गई। इस अवसर पर nagpur क्षेत्र के प्रादेशिक संचालक सुहास रंगारी, nagpur मंडल के मुख्य अभियंता दिलीप दोड़के, महाप्रबंधक शरद दाहेदार, अधीक्षक अभियंता नारायण आमझरे, हरीश गजबे, अविनाश सहारे, उप महाप्रबंधक आईटी विभाग प्रमोद खुले, सहायक महाप्रबंधक प्रदीप सातपुते, मधुसूदन मराठे, डॉक्टर संदीप केने, कार्यकारी अभियंता समीर शेंद्रे, प्रणाली विश्लेषक प्रवीण काटोले, प्रसन्न येलने, सचिन लहाने आदि मान्यवर उपस्थित थे। पूर्व विधायक विजय घोड़मारे पाटिल के हाथों डिगडोह में जिला परिषद एवं पंचायत समिति के क्षेत्राधिकार के अंतर्गत इलाकों में पंद्रहवें वित्त आयोग के तहत विभिन्न विकास कार्यों का भूमि पूजन गणेश चौक डिगडोह में किया गया। कार्यक्रम में राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के जिला परिषद गट के नेता दिनेश बंग विशिष्ट अतिथि के रूप में उपस्थित थे, जबकि डिगडोह जिला परिषद सर्कल के जिला परिषद सदस्य रश्मि कुटगुले ने कार्यक्रम की अध्यक्षता की। विकास कार्यों में वैशाली नगर से जयताला तक मुख्य सड़क का निर्माण, इंदिरा माता नगर में भूमिगत नाली का निर्माण और समाज भवन की सुरक्षा दीवार और सौंदर्यीकरण शामिल है। कृषि उत्पन्न बाजार समिति के सभापति बबनराव अवाले, पूर्व सभापति रेखा कलस्कर, पंचायत समिति सदस्य आकाश रंगारी, उमेश सिंह राजपूत, पूर्व उपसरपंच रमेश सिंह राजपूत, पूर्व सरपंच विजय भाऊ मेश्राम, ग्राम पंचायत सदस्य राहुल पांडे, बंडू बोंडे, मंगला रड़के, हर्षलता मेश्राम, पूर्व ग्राम पंचायत सदस्य संदीप साबले, सूरजलाल बोपचे, शैलेश राय, लीलाधर दाभे, बंटी भांगे, बी एन सिंह शर्मा, मोटघरे, मोनू सिंह, डिगडोह मंडल अध्यक्ष प्रदीप कोटगुले, गौतम पासवान, अल्लेवार आदि ग्रामीण बड़ी संख्या में मौजूद थे।
तो nagpur HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।